हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के Guidely ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं अखिलेश अवस्थी। दोस्तों आज सेशन हम शुरू करेंगे दोस्तों, क्योंकि लाइव सेशन हमारा नहीं हो पा रहा है बिकॉज ऑफ नेट इशू, तो दैट्स वाई आपके ही टाइम पर आपको जिस समय आपकी क्लास होती है उसी समय ये क्लास आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, आशा करता हूँ आप इसे पसंद करेंगे, उसी तरीके से पसंद करेंगे जिस तरीके से लाइव क्लास चलती रहती है आपकी दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले एक्सप्रेस वीडियो कोर्स के बारे में आपको बता देता हूँ। एक्सप्रेस वीडियो कोर्स जहाँ पर आपको प्रॉपर टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती हैं, 400 प्लस प्रैक्टिस पीडीएफ्स मिलते हैं, प्रैक्टिस क्विज कराई जाती है, यहाँ पर weekly live doubt clearing session भी होता है, पर्सनल गाइडेंस भी है, सीक्रेट टेलीग्राम ग्रुप पर अलग से ग्रुप बनाया गया और लाइफ टाइम वैलिडिटी है इसकी दोस्तों, ये बात याद रखिएगा। इसको आप ज्वाइन करने के बाद सिलेक्शन लेते हैं, देन सिलेक्शन के बाद आपको hundred cashback, hundred percent cashback भी अवेलेबल है दोस्तों। सारा का सारा कोर्स मॉड्यूल बताया गया यहाँ पर, जितने भी हाई लेवल पजल्स कराई जाएंगी यहाँ पर आपको हाई लेवल डीआई होगी, यहाँ पर रीजनिंग भी होगी, यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज भी होगी, A to Z complete arithmetic मिलेगी, general banking and financial awareness by Abhijeet sir. Then दोस्तों इसका प्राइस जो रखा गया है, लॉकडाउन को ध्यान में रख के रखा, ध्यान में रखकर रखा गया है, वो है वन फोर डबल नाइन। ज़्यादा जानकारी के लिए स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, नंबर पे कॉल कर सकते हैं और मेल कर सकते हैं। दोस्तों बढ़ते हैं सेशन की तरफ। देखिए सबसे पहले सेशन में एमओयू और एग्रीमेंट पे आते हैं। तो अभी एमओयू इंडिया ने रशिया के साथ, इंडिया ने किसके साथ, रशिया के साथ क्या किया है, एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। किसके बिहाफ पर, कोकिंग कोल। याद रखिएगा कोल का मतलब तो कोयला होता है, कोकिंग कोल का मतलब क्या है? देखिए कोकिंग कोल का मतलब एक ऐसा कोल जिससे कोक जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है, ऐसा कोल जिससे क्या है, कोक प्रोड्यूस करी जाती है। और कोक जो पर्टिकुलर है ये क्या है, ये one of the key irreplaceable ये इनपुट है जो स्टील के प्रोडक्शन में काम आता है। किसके प्रोडक्शन में, स्टील के प्रोडक्शन में काम आने वाला इनपुट है कोक। और ये कोक किससे होता है, ये कोल से होता है। तो इसके लिए हस्ताक्षर किए गए हैं। जानते हैं इसके बारे में? तो India and Russia are in talks, ठीक है, बात करें to expand their energy partnership, मतलब अपनी एनर्जी पार्टनरशिप को क्या कर रहे हैं, एक्सपैंड कर रहे हैं by increasing crude oil imports from Russia. ठीक है, अभी क्या है, भारत ज़्यादातर जो डीलिंग करता है वो ब्रेंट में करता है और ज़्यादातर भारत जो क्रूड ऑयल खरीदता है वो खाड़ी देशों से खरीदता है। खाड़ी देश जैसे मैं बात करूँ तो क्या है, ईरान, इराक, सऊदी अरब, ये खाड़ी देश हैं, तो इनसे ज़्यादातर खरीदता है। लेकिन अब क्या है, पार्टनरशिप, ऐसा नहीं है रशिया से नहीं खरीदता है, रशिया से भी आता है, लेकिन ज़्यादातर इन्हीं से खरीदता है। तो अब वो क्या कर रहा है, increasing crude oil imports from Russia. Both the countries signed MOU to importing coking coal. अब क्या है, इंपोर्ट करेंगे कोकिंग कोल का to meet requirement of Indian steel industry. मैंने क्या कहा, स्टील के प्रोडक्शन के लिए जो इनपुट चाहिए है उस इनपुट का नाम होता है कोक, और वो कोक किससे बनाया जाता है, कोल से बनाया जाता है। दैट्स वाई हम उसे कोकिंग कोल कहते हैं। तो इंडियन स्टील इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए ये जो कोकिंग कोल है ये रशिया से क्या किया जाएगा, इंपोर्ट किया जाएगा। इसी के लिए एमओयू साइन किया गया है। देखो दिल्ली बहुत दिनों से डिमांड कर रहा था, Delhi is seeking a long term agreement, ठीक है। दिल्ली जो है एक दीर्घकालिक समझौते की मांग कर रहा था for supply of crude oil from Russia, Russia से क्रूड ऑयल की सप्लाई लेने के लिए, as it seeks diversity its sources for hydrocarbon. देखिए हाइड्रोकार्बन क्या है, एक एक ऑकरिंग कंपाउंड है, ठीक है, जो फॉर्म करता है बेसिस, किसका बेसिस, क्रूड ऑयल का, नेचुरल गैस का, कोल का, ठीक है, और इंपॉर्टेंट एनर्जी रिसोर्सेज हैं उनका बेस फॉर्म करता है hydrocarbon. Then India has begun negotiation, India ने निगोशिएशन बिगन किया किसके साथ, रशिया के साथ, on long term assured supply of crude oil specially from Russia's Far East. Russia's के फार ईस्ट में, and has also invited Russian companies. Bharat में रशियन कंपनी का इन्विटेशन किया गया किसके बिहाफ पर, यहाँ पर वो जो रशियन कंपनीज आएंगी वो गैस बिजनेस के लिए, गैस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, पेट्रोकेमिकल्स के लिए वो इंडिया में क्या करेंगी, निवेश करेंगी, इन्वेस्टमेंट करेंगी, समझिएगा। तो रशिया के बारे में याद रखिएगा, कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल, प्रेसिडेंट अभी आपको बता दिया व्लादिमीर पुतिन। देन आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज है दोस्तों, Rajnath Singh inaugurated link road to Kailash Mansarovar via video conferencing. बहुत दिनों से इस रोड का निर्माण हो रहा था और इसका उद्घाटन कर दिया गया किसके द्वारा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, क्योंकि लॉकडाउन के कारण वहां पे जा नहीं सकते हैं, तो दैट्स वाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए क्या किया गया, इसका उद्घाटन किया गया, ठीक है। Defence minister Rajnath Singh inaugurated the link road to Kailash Mansarovar via video conferencing. देखिए भारतीयों के लिए अगर मैं बात करूं, हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल है कैलाश मानसरोवर, तो कैलाश मानसरोवर यात्रा भी होती है, आप सभी लोग जानते हैं। तो कैलाश मानसरोवर को कनेक्ट करने वाली जो रोड है ना, हालांकि कैलाश मानसरोवर जो है वो कहाँ पर है, चीन में है, लेकिन इंडिया से जो कनेक्ट करती हुई रोड जाती है तो उसी रोड को क्या कर दिया इन्होंने, कंप्लीट कर दिया, बनवा दिया। तो ये जो रोड है ये किसको कनेक्ट करती है, ये कनेक्ट करती है धारचूला टू लिपुलेख। धारचूला से लिपुलेख को कनेक्ट करती है, और लिपुलेख कहां पर है, ये चाइना का बॉर्डर है, भारत और चाइना का बॉर्डर है Lipulekh, which is known as Kailash Mansarovar Yatra route, जिसे हम कैलाश मानसरोवर यात्रा रूट के नाम से जानते हैं। एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा ये रूट, देखिएगा बहुत अच्छे से समझिएगा इसको, मैं आपको रूट यहां पर समझा देता हूं। देखिए ये है धारचूला, ये है धारचूला, यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं, धारचूला की बात कर रहे हैं, देख लीजिएगा। अब इस तरफ दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये है उत्तराखंड। क्या है? उत्तराखंड। इस तरफ की अगर बात करोगे, ये जो लाइन पर्टिकुलर निकल रही है ना, इस तरफ बात करोगे तो क्या है? नेपाल है दोस्तों। और ये देखिए, ये पूरी ये लाइन होती हुई होती हुई ये कहाँ पहुंची है दोस्तों? ये यहाँ लिपुलेख पहुंची है। कहाँ पहुंची है? लिपुलेख। तो ये चाइना का बॉर्डर है। बस यही जो ये जो लाइन देख रहे हो ना, इसके इस पर क्या है? चाइना है, ठीक है। और ये जो लाइन देख रहे हो ये सब क्या है दोस्तों? ये नेपाल है। तो ये बॉर्डर पर है। तो अगेन ये यहां से होते हुए हम कहां पहुंचते हैं? ये है लेक मानसरोवर चाइना में, और ये माउंट कैलाश, कैलाश पर्वत है, ठीक है दोस्तों। तो हिंदुओं के ये क्या है? पिलग्रिमेज हैं। तो ये धारचूला से लिपुलेख को कनेक्ट करता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इस रोड का इनॉग्रेशन किया गया। आगे बढ़ते हैं तो मिस्टर सिंह, राजनाथ सिंह की बात हो रही है यहाँ पर। तो राजनाथ सिंह ने, राजनाथ सिंह कंग्रेचुलेटेड, इन्होंने कंग्रेचुलेशन किया किसको? उस संस्था को जिसने इस रोड को बनाया है, जिसका नाम है बीआरओ। हिल्स पर जितनी भी रोड्स बनती हैं वो बीआरओ बनाता है, और प्लेन एरियाज में बात करते हैं तो एनएचएआई बनाता है, याद रखिएगा। तो इनके इंजीनियर्स को इन्होंने कंग्रेचुलेट बोला, क्योंकि याद रखिएगा बहुत समय से काम पड़ रहा था, कई लोगों की मौत भी हो चुकी थी इसको बनाते हुए, क्योंकि काफ़ी सक्रिय पहाड़ियाँ थी जिनको काट करके इस रोड का निर्माण किया गया है। देन अगली न्यूज पे आते हैं। अगली न्यूज है doctor Harshvardhan launches Ayush Sanjeevani app. AYUSH तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की बात हो रही है यहाँ पर। तो आयुष संजीवनी ऐप को लॉन्च किया किसने? डॉक्टर हर्षवर्धन, जो कौन है? जो है मिनिस्ट्री ऑफ फैमिली वेलफेयर के, ministry of health and family welfare के यूनियन मिनिस्टर। देखते हैं दोस्तों, जानते हैं ऐप क्या है। आयुष संजीवनी ऐप। आयुष संजीवनी ऐप जो है ये एक मोबाइल ऐप है जो हेल्प करेगी जनरेट डेटा। ऑब्वियसली जितने लोग इंस्टॉल करेंगे तो क्या है, डेटा जनरेट होगा on acceptance and uses of AYUSH. मतलब किस तरीके से लोग जो आयुष है, जो आयुर्वेद है, उसको किस तरीके से लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, तो उसकी एडवोकेसी के लिए। And measures among the population and its impact in prevention. और क्या आयुष का रोल है कोरोना को प्रिवेंट करने के लिए, कोरोना को रोकने के लिए, तो ये डेटा स्टडी किया जाएगा इस ऐप के द्वारा। लोग क्या करेंगे, लोग इसको इंस्टॉल करेंगे, देन डेटा जो है स्टडी किया जाएगा। Then it is developed by, इस ऐप को किसने डेवलप किया है? Ministry of AYUSH, M E I T Y, इसका मतलब है ministry of electronics and information technology, and shall reach out to a target of 50 lakh people. मतलब इस ऐप को कितने लाख लोगों तक पहुंचाने का टारगेट है? 50 लाख लोगों तक। Ministry of health and family welfare, union minister Harshvardhan, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है चांदनी चौक नई दिल्ली, और मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं अश्विनी कुमार चौबे। देन आयुष मिनिस्ट्री की बात कर लीजिएगा तो minister of state independent charge हैं श्रीपद येसो नाइक, जिनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है नॉर्थ गोवा। देन मेती की बात कर लीजिएगा, ministry of electronics and information technology, तो यूनियन मिनिस्टर हैं इसके रविशंकर प्रसाद, इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है Patna Sahib. Minister of state इसके कौन हैं? सुरेंद्र जीत सिंह आहलूवालिया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगली न्यूज की तरफ है IIT Delhi startup develops anti microbial face mask दो बार लिखा हुआ है, sorry, face mask that can be reused up to 50 time. देखिए अभी तक जितने भी मास्क की बात हो रही थी ना, जब सर्जिकल मास्क की बात हो रही थी, वो 2 ply mask, 3 ply mask, N ninety five mask की बात हुई, लेकिन क्या है दोस्तों, एक बार यूज करने के बाद हम उनको यूज नहीं करते थे। हालांकि कुछ कॉटन मास्क जो हैं बाजार में आए हुए हैं जिनके बारे में कहा गया, वो जो कॉटन मास्क हैं ऑब्वियसली आप उनको धुल सकते हो और दोबारा इस्तेमाल कर सकते हो। तो लेकिन ये क्या है, ये बहुत ही अच्छा एक मास्क बनाया गया है, एंटी माइक्रोबियल मास्क है। तो इसको किसने बनाया है? आईआईटी दिल्ली के स्टार्टअप ने। समझते हैं इसके बारे में। The startup of IIT Delhi has found an anti microbial face mask that can be washed, धुला जा सकता है और रीयूज किया जा सकता है। कितनी बार? 50 बार इसको रीयूज किया जा सकता है। The nano safe solution, nano safe solution. देखिए कोरोना वायरस की बात करें तो वायरस जो है बहुत ही नैनो वायरस है, बहुत ही छोटा वायरस है, तो दैट्स वाई ये नैनो सेफ सोल्यूशन प्रोवाइड करेगा। At IIT Delhi has developed mask to fight against COVID nineteen. इस मास्क को डेवलप ही किया गया है किसके लिए? कोरोना से लड़ने के लिए, उसके वायरस से लड़ने के लिए। देन अब इसको नैनो सेफ को हम शॉर्ट में कहेंगे एन सेफ। जैसे एन नाइनटी फाइव बोलते हो मास्क को ना, ऐसे ये मास्क किस नाम से जाना जाएगा शॉर्ट में? एन सेफ के नाम से। अब 99.2% बैक्टीरिया जो है इनको फिल्टर करने में सक्षम है ये मास्क, याद रखिएगा। और ये मास्क एएसटीएम के स्टैंडर्ड को फॉलो करता है। किसके स्टैंडर्ड को? एएसटीएम। जैसे याद रखिएगा जब आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हो उस पर आईएसआई होता है, इसका क्या मतलब है? ये एक स्टैंडर्ड को है। देन आप जब गोल्ड खरीदते हैं वहां किसकी बात आती है? वहां हॉलमार्क की बात आती है। मतलब ये क्या है? ये एक स्टैंडर्ड बताता है, हॉलमार्क है मतलब अच्छी क्वालिटी होगी। तो सेम एज याद रखिएगा दोस्तों, यहां पर एएसटीएम स्टैंडर्ड है। अब एएसटीएम स्टैंडर्ड क्या है? एएसटीएम इंटरनेशनल एक ऑर्गेनाइजेशन है जो स्टैंडर्ड सेट करती है। It is formally known as, इसका पहले क्या नाम था? American Society for Testing and Materials. ठीक है, ये क्या है? एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन है, आईएसओ, जिसकी मैं बात कर रहा हूं, that develops and publishes technical standards for material, services and products. याद रखिएगा, ठीक है। कहां पर लोकेटेड है? पेंसिल्वेनिया। कहां पर? पेंसिल्वेनिया। पेंसिल्वेनिया यूएस का स्टेट है। जो फाउंड कब हुई थी ये? 1898 में फाउंडेड थी। देन अगली न्यूज पे आते हैं। What is the resistance front in news frequently. देखिए अभी हाल ही में न्यूज में किसकी बात आई है? द रेजिस्टेंस फ्रंट की बात आई है। शॉर्ट में इसको बोलते हैं टीआरएफ। आखिर क्या है टीआरएफ, जानते हैं इसके बारे में। देखिए दोस्तों, द रेजिस्टेंस फ्रंट ये न्यू नेम है एक टेरर ग्रुप का, मतलब आतंकवादियों का एक संगठन है जिसका नया नाम है द रेजिस्टेंस फ्रंट, याद रखिएगा। और ये कहां पर एक्टिव है? ये जम्मू एंड कश्मीर में एक्टिव है। The group is made of existing terror group. Again ये जो ग्रुप बना है, बहुत सारे ग्रुप जो पहले से एक्टिव हैं उन्हीं में से लोगों को लेकर के एक अलग ग्रुप बनाया गया है। तो पहले से एक्टिव ग्रुप के नाम आप जानते हैं, जैसे मोहम्मद, हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर ए तैयबा, अल बदर। तो इन्हीं से क्या है ये ग्रुप बन के निकल करके आया है द रेजिस्टेंस फ्रंट। आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना है टीआरएफ क्या है, एग्जाम में पूछा जा सकता है ना। तो टीआरएफ क्या है? एक टेरर ग्रुप है, ठीक है, याद रखिएगा इसको।
Then resistance front has claimed responsibility for the attack, मतलब इसने क्या किया था, जो कुपवाड़ा में फिफ्थ ऑफ अप्रैल 2020 को लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक अटैक हुआ था जहां पर फाइव आर्मी पर्सनल जो हैं वो मारे गए थे, उसकी इसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी कि हमने किया है। Then resistance front is like the old wine. Indian army इसके बारे में क्या कहती है, इंडियन आर्मी इसके बारे में ये कहती है कि ये किसके बिहाफ पर है, like the old wine in a new bottle, मतलब कोई पुरानी शराब नई बॉटल में, उस तरीके का इसको बताया इन्होंने, क्योंकि यहां पर लोग तो वही हैं, लोग नहीं बदले, ठीक है, कोई अलग से ऑब्जेक्टिव नहीं है, लेकिन बस अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन से हट करके एक नई ऑर्गेनाइजेशन में बना ली। और इस न्यू टेरर ग्रुप को भी कौन सपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान। वैसे भी जितने भी टेरर ग्रुप हैं, ठीक है, आतंकियों का आका कहा जाता है पाकिस्तान को, तो पाकिस्तान ही इसको भी सपोर्ट कर रहा है। अब याद रखिएगा, this is be done to get deniability of action. यहां पर याद रखिएगा ये किस बिहाफ पर बात हुई है। एफएटीएफ के बारे में बता देता हूं मैं आपको, ये एक फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है जो कंट्रीज को मॉनिटर करती रहती है कि वो जो अपना पैसा है, जो भी टेररिज्म की एक्टिविटीज हैं, कहीं उसमें तो खर्च नहीं कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर है क्योंकि पाकिस्तान इसकी ग्रे लिस्ट में है। ग्रे लिस्ट में मतलब उसको वार्न किया गया है कि जो आप टेरर फंडिंग करते हो ना, ये टेरर फंडिंग करना पूरी तरीके से आप बंद कर दीजिए। दैट्स वाई अब क्या है, जो जो ऑर्गेनाइजेशन है वो इनएक्टिव हो जाएंगी, एक नई ऑर्गेनाइजेशन है तो उसके बारे में कहेगा इसका हमसे कोई लेना देना नहीं है। मान लो ये ऑर्गेनाइजेशन से पाकिस्तान के लिंक थे तो उनको खत्म करके, क्योंकि न्यू ऑर्गेनाइजेशन बन गई दोस्तों, अब इस न्यू ऑर्गेनाइजेशन को डिनाई कर देगा कि इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, इसके एक्शन से हमारा कोई लेना देना नहीं है। तो दैट्स वाई ये हो सकता है एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर हो जाए। Then TRF has come up in Kashmir region. ये टीआरएफ कब फॉर्म हुआ दोस्तों? जब आर्टिकल 370 को हटाया गया। लास्ट ईयर आपको पता है आर्टिकल 370 को हटा दिया गया था, जिससे जम्मू एंड कश्मीर का जो स्टेट का स्टेटस था वो खत्म हो गया और जम्मू कश्मीर क्या बन गया, एक यूटी बन गया और लद्दाख को उसके उससे अलग कर दिया गया। तब ये आया है सामने और सबसे पहला जो इसने काम किया था, ये ग्रेनेड अटैक किया था अक्टूबर 2019 में आफ्टर स्क्रैपिंग आर्टिकल 370। ये पहली इसने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी, तब लोगों को नाम जानने में आया था कि टीआरएफ क्या है, ठीक है। और रिसेंटली इन मार्च 2020 में कश्मीर पुलिस ने सिक्स टेररिस्ट को अटैक किया था, जिन्होंने ये क्लेम किया था कि हम भी किसका पार्ट हैं, टीआरएफ का पार्ट हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, स्टेट न्यूज से अगली न्यूज है Delhi government launches e token system for liquor sale. ठीक है, दिल्ली गवर्नमेंट ने ई टोकन सिस्टम लॉन्च कर दिया है लीकर सेल के लिए। अभी आपको पता है कुछ दिन पहले आफ्टर 40 डेज लॉकडाउन आपको पता है लीकर की जो शॉप्स हैं, जो वाइन शॉप्स हैं वो ओपन करी गई, तो इस तरीके की भीड़ लग गई जैसे कोई प्रसाद फ्री में बट रहा था। ठीक है, तो अगेन सोशल डिस्टेंसिंग को भूल गए, लोग भूल गए कि कोरोना वायरस नाम का जो एक वायरस है वो अवेलेबल है। ठीक है, ये सब भूल गए। दैट्स वाई दिल्ली ने ही 70% कोरोना फीस लगा दी थी, मतलब क्या किया गया, 70% प्राइस जो है वो हाइक कर दिए गए थे। अब उसने ई टोकन सिस्टम लॉन्च किया है, याद रखिएगा।
Then e token system long queue से बचने के लिए, ऑब्वियसली सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने के लिए है। ई टोकन लीजिए, देन शॉप पे जाइए, आपको चीज़ें जो हैं, जो लीकर है वो आपको मिल जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, name and phone number required होगा while applying and e to and the token will be sent at the registered mobile number. उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर वो टोकन जो है वो भेज दिया जाएगा। ये वेबसाइट है उसके लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, UP becomes first state to provide facility of beds with ventilator in each district of state. UP ऐसा पहला राज्य बन गया जिसने अपने सभी जिलों में वेंटिले-, वेंटिलेटर बेड्स जो हैं वो लॉन्च कर दिए, मतलब शुरू कर दिए। क्यों? बिकॉज ऑफ कोरोना वायरस। ठीक है, कोरोना वायरस में क्या है, वेंटिलेटर की रिक्वायरमेंट होगी, तो दैट्स वाई ऐसा किया गया। तो यह पहला स्टेट बन गया है, first state in the country to provide the facility of beds with ventilators in hospital of each and every district of the state. ठीक है, अब डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? उत्तर प्रदेश में 75 डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों, 75 जिले हैं, सारे के सारे अब क्या हैं, ठीक है, कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए पूरी तरीके से तैयार हैं। उत्तर प्रदेश में 24 टेस्टिंग लैब्स भी बनाई जा चुकी हैं कोरोना की, और 1300 बेड्स जो हैं वेंटिलेटर के साथ तैयार हैं कोरोना जैसे डिसीज से लड़ने के लिए। Then save the lives of people from COVID nineteen, government यही ट्राई कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो जिंदगियां हैं वो बता, वो बचाई जा सकें कोरोना वायरस से लिए। तो इसके, इसको लेकर के यूपी ने एक काम और किया है, उसने विलेज सुपरविजन कमेटी बनाई है, हिंदी में कहते हैं ग्राम निगरानी समिति, जो सारे के सारे विलेज में कोरोना वायरस को स्प्रेड होने से रोकेंगी, लोगों को बताएंगी, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराएंगी। देन अगली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं, यूपी से ही न्यूज है, state news. Uttar Pradesh brings ordinance to suspend most labour laws for 3 years. मतलब उत्तर गौ-, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट जो है एक ऑर्डिनेंस लेकर के आई। अब दोस्तों देखिए ऑर्डिनेंस क्या होता है, समझिएगा बहुत अच्छे से। ऑर्डिनेंस एक प्रकार का कानून है, जैसे एक्ट होते हैं ना, कोई भी एक्ट बनाया जाता है, एक्ट से किसी भी प्रकार के कानून को लागू किए जाते हैं, लेकिन एक्ट कहाँ पे बनता है, अगर स्टेट की बात करें तो ये असेंबली पे बनता है दोस्तों। और असेंबली जब चल रही होगी, हम यहाँ लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा की बात करें, जब सेशन चल रहा होगा तभी असेंबली मीटिंग होगी, लेकिन आपको पता है इस समय कोई असेंबली मीटिंग नहीं हो रही है। तो जब सेशन नहीं चल रहा होता है और कोई लॉज बनाना मैंडेटरी होता है तो उन लॉज को ऑर्डिनेंस के थ्रू क्या है बना दिया जाता है, ये बात याद रखिएगा। तो ऑर्डिनेंस एक तरीके से सेम एज एक्ट है, लेकिन ये कुछ समय के लिए जो है वो लागू किया जाता है। ऑर्डिनेंस को पास कौन करते हैं? स्टेट में गवर्नर पास करते हैं। जो स्टेट का गवर्नर होगा वही कंफर्मेशन देता है, किसकी बिहाफ पर? Aid and advice of the council of minister. Then अब सस्पेंडेड लेबर लॉज ऐसा क्यों किया गया समझिएगा, अगले 3 सालों के लिए ऐसा किया गया है, लेकिन क्यों किया गया समझिएगा। देखिएगा एक बहुत अच्छे से बात समझिएगा, जब रिस्ट्रिक्शंस ज्यादा होती हैं तो बिजनेस क्या होगा, कम होगा।
और जब रिस्ट्रिक्शंस हटा ली जाती हैं तो बिजनेस बढ़ जाता है। सेम ऐसा ही कब हुआ था 1991 में, जिस स्कीम को आप लोग एलपीजी के नाम से जानते हो। एलपीजी में एल का मतलब है liberalisation, privatisation, globalisation. New economic policy 1991 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेकर के आई थी, जिसमें पहली पॉलिसी थी लिबरलाइजेशन की। लिबरलाइजेशन का मतलब ही है लिबरलाइज कर देना, स्वतंत्रता दे देना। तो अगेन उसी के बाद इंडिया में जो बिजनेस है वो बढ़ा है। सेम एज क्या है और सारी बहुत सारी गवर्नमेंट अब तक करती रही हैं। तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने भी बिजनेस को बढ़ाने के लिए, क्योंकि इस सिचुएशन में क्या है बिजनेस ज़्यादातर डाउनफॉल में चले गए हैं, तो लोगों को बिजनेस करने के लिए इंकरेज करने के लिए ऐसा किया गया है। Then the government has accordingly passed an ordinance to this effect that will apply to all factories and manufacturing facilities as well as fresh investment coming into the state. जो फ्रेश इन्वेस्टमेंट भी स्टेट में आएगा उस पर भी ये नियम जो है वो लागू होंगे। मतलब ओल्ड एग्जिस्टिंग कंपनीज के लिए भी हैं और जो न्यू कंपनीज अगले तीन सालों में फॉर्म होंगी उन पर भी ये नियम लागू होगा। अब बस ये याद रखिएगा कुछ जो आ, कुछ जो लेबर लॉज हैं वो इनसे अलग रखे गए हैं जिन पर ये अप्लाई नहीं होगा। तो will not apply to certain laws like as bonded labourer act, building and other construction workers act, section 5 of payment of wages and wages act and workman compensation act, और लेबर लॉज जो रिलेटेड हैं किससे, चिल्ड्रन और वीमेन से, इन पर ये अप्लाई नहीं होगा। देन आगे बढ़ते हैं स्टेट न्यूज में किसकी तरफ। अगली न्यूज है मध्य प्रदेश से। तो मध्य प्रदेश ने क्या किया है, संजीवनी नाम की एक व्हीकल जो है वो डेवलप करी है लोकल लेवल पर, स्थानीय स्तर पर मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये एक यूनिक व्हीकल है। यूनिक कैसे अभी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले ये संजीवनी जो है शब्द, इस पे कंफ्यूज मत होइएगा। देखिएगा इसके पहले हम बात कर चुके हैं अप्रैल में ऑपरेशन संजीवनी की। ऑपरेशन संजीवनी क्या था, मालदीव को 6.2 मिलियन टन्स मेडिकल सप्लाईज भेजी गई थी, उसका भी नाम ऑपरेशन संजीवनी था। अभी आज ही के न्यूज़ में मैंने इसके पहले बात करी किसमें, संजीवनी नाम के मोबाइल ऐप की बात करी, और यहाँ संजीवनी नाम के व्हीकल की बात हो रही है। तो संजीवनी कई जगह मिलेगा, प्लीज कंफ्यूज मत होइएगा। तो संजीवनी क्या है, एक यूनिक व्हीकल है, डेवलप करी गई है लोकल लेवल पर, स्थानीय स्तर पर। कहां पर, तो ये राजनगर एडमिनिस्ट्रेशन है, कहां का, ये छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है। छतरपुर डिस्ट्रिक्ट कहां पर है, मध्य प्रदेश में। To help the health care workers. Unique कैसे है उस पर बात करते हैं। देखिए दोस्तों यहां पर क्या है, यहां पर जो ये फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है, assist the health care workers to investigate the patient and suspected patients without direct physical contact. समझिएगा बात को, ये जो व्हीकल बनाया गया है इस व्हीकल में क्या किए गए हैं, कैमरा लगाए गए हैं। इस व्हीकल में क्या किया गया है, कैमरा लगाया गया है, और इंफ्रारेड मीटर, मतलब इंफ्रारेड क्या किया गया है, डिटेक्शन मीटर लगाया गया है जो टेम्परेचर बता देगा। मतलब जो इस व्हीकल में डॉक्टर्स की टीम है उसको बाहर निकलने की जरूरत नहीं होगी, कैमरे से और इंफ्रारेड मीटर से जो बाहर पेशेंट है उसको ट्रैक कर लिया जाएगा। ये यूनिकनेस है इसकी, मतलब डायरेक्ट फिजिकल कांटेक्ट में नहीं आना पड़ेगा किसको, जो ये वर्कर्स हैं, हेल्थ केयर वर्कर्स, ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आएंगे। जो भी एक्सपेक्टेड पेशेंट हैं, ठीक है, या जो वाकई में कोविड के पेशेंट हैं, तो इनसे बिना फिजिकल टच किए हुए हम क्या कर सकते हैं, ये जांच कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश में हेल्थ वर्कर्स भी अफेक्टेड हो रहे थे कोरोना वायरस से, और मध्य प्रदेश के ही भोपाल से एक न्यूज़ आई थी, आपने न्यूज़ में देखी होगी कि वहाँ पर क्या किया गया था, एक हेल्थ केयर टीम की, एक हेल्थ केयर टीम पर क्या किया गया था, पथराव किया गया था, तो उन पर अटैक्स भी हो रहे हैं। तो अब अगेन कार के अंदर हैं, व्हीकल के अंदर हैं, तो सेफ भी रहेंगे और कोरोना वायरस से भी बचे रहेंगे। और सबसे अच्छी बात है कि इसमें जब कोरोना वायरस से हम फिजिकल कांटेक्ट में जाते हैं तो हमें पीपीई की रिक्वायरमेंट होती है, जिसे हम पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट कहते हैं, तो इसके लिए किसी भी प्रकार की पीपीई की आवश्यकता नहीं होगी। देन अगली न्यूज भी एमपी से ही है, याद रखिएगा क्या न्यूज है। MP becomes first state to provide mid day meal ration. MP ऐसा पहला स्टेट बन गया जो mid day meal ration door to door provide कर रहा है। क्या? डोर टू डोर प्रोवाइड कर रहा है। जानते हैं इसके बारे में? तो MP first state in the country to provide a mid day meal ration. Mid day meal आपको पता है एक स्कीम है जो 1995 में स्टार्ट करी गई थी, जिसके अंतर्गत क्लास वन से लेकर के क्लास एट तक जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हैं वहां पर मध्याह्न का मतलब दोपहर का जो भोजन है, जो फूड है, वो क्या किया जाता है, सर्व किया जाता है। तो distribution of mid day meal ration with the help of, किसकी हेल्प से, आंगनवाड़ी वर्कर्स, पंचायत के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, एकदम लोकल टीचर्स। देखिए लोकल टीचर ज़्यादातर वहाँ के शिक्षा मित्र होते हैं, ठीक है, जिस गांव में वो स्कूल होता है उस गांव से ही शिक्षा मित्र जो है वो लोकल टीचर्स होते हैं। तो इनकी हेल्प से ये मिड डे मील राशन जो है वो बांटा जाएगा, sending ration to the students at their home after the school closing in April. अप्रैल में स्कूल क्लोज हो गए और अप्रैल से पहले school close because of lockdown हो गए थे। Then to provide midday meals to school children in the corona outbreak an amount of 117 crore. ठीक है, ये मिड डे मील प्रोवाइड करने के लिए 117 करोड़ रुपए ये क्या किए गए हैं, ट्रांसफर किए गए हैं online in the bank account of the parent. मतलब इन बच्चों के जो पेरेंट है उनके बैंक अकाउंट में 117 करोड़, ये टोटल अमाउंट है जो ट्रांसफर किया गया है। कितने लोगों के पास, 66,27,000 students of primary and secondary. Prime, primary का मतलब है वन टू फाइव, सेकेंडरी का मतलब है six to eight by the state government, राज्य सरकार के द्वारा। और डोर टू डोर जो मिड डे मील राशन बांटा जा रहा है वो कितने लोगों को, 56,87,000 चिल्ड्रन को। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, सीएम इस समय है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर हैं लालजी टंडन।
अगली न्यूज है international news. UN launches 6.7 billion USD United State dollar for vulnerable countries. जो कमजोर देश हैं उनके लिए 6.7 बिलियन डॉलर यूएसडी की हेल्प जो है वो यूएन ने लॉन्च करी। अब समझिएगा क्या है बात। बात यहां पर यह है, United Nations and its partner agencies, United Nations की बहुत सारी एजेंसीज हैं, तो अगेन इन्होंने एक 6.7 मिलियन की एक ग्लोबल अपील जो है वो करी है कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। मतलब कि सभी लोगों से अपील करी कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दीजिए, तो वो अमाउंट जो सेट किया इन्होंने कितना, 6.7 बिलियन यूएसडी, और ये जो पैसा आएगा इनके पास ये वो किसको देंगे, वुलनरेबल कंट्रीज, मतलब जो कमज़ोर देश हैं, जो गरीब देश हैं, पुअर कंट्रीज हैं, उनको प्रोवाइड करेंगे, जिससे वो कोरोना वायरस से लड़ सकें और जो उनके देश में, जो उनकी कंट्री में जो अकाल पड़ने वाला है या जो प्रॉब्लम्स फेस होने वाली हैं वो प्रॉब्लम्स कम से कम फेस करनी पड़े। तो initially the organisation had pledged, मतलब पहले ही ऑर्गेनाइजेशन प्लेज का मतलब है कई देशों से प्लेज ले चुकी है, प्रॉमिस ले चुकी है टू प्रोवाइड 2 बिलियन यूएसडी। ठीक है, 2 बिलियन यूएसडी की प्लेज पहले ली जा चुकी है, लेकिन अब इसको एक्सटेंड करके कितना कर दिया गया है, 6.7 billion USD. However it has now increased the amount 6.7 billion USD. अब अगेन ये जो प्लान है, बस ये याद रखिएगा ये कौन सा प्लान है, ये है ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन रिस्पॉन्स प्लान। इस बात को दिमाग में रखिएगा कि ये जो 6.7 बिलियन यूएसडी जो अपील किया गया इकट्ठा करने के लिए, ये किसके अंतर्गत, global humanitarian response plan. Then the virus will have the most destabilizing and devastating effects on the poorest countries. Obviously जो गरीब देश हैं उनमें बहुत ज़्यादा असर है, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, क्योंकि वो उसको उतना जल्दी कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उनके पास फाइनेंस नहीं है, बहुत ज़्यादा टेस्टिंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि फाइनेंस नहीं है, टेस्टिंग नहीं हो पाएगा तो पता नहीं चलेगा। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस जो हैं वो हो सकते हैं। The fund so far from countries, ये जो फंड इकट्ठा किया जाएगा ना 6.7 बिलियन डॉलर का, ये इकट्ठा किससे किया जाएगा, जो अमीर देश हैं, Britain, Germany, European Commission, Japan, Persian Gulf countries and Canada, इनसे अपील करी गई है पैसे देने के लिए। तो according to the World Food Programme, एक बात यहां पर कही गई, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में याद रखिएगा, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है और ये यूएन की एजेंसी है जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है, रोम इटली में हेडक्वार्टर है इसका, याद रखिएगा। तो अगेन अराउंड 26.5 crore people are to face famine. Famine का मतलब होता है अकाल, अकाल मतलब स्कैरसिटी ऑफ फूड, मतलब 26.5 करोड़ लोगों को ये क्या है, जो भूख है, या आप कह सकते हैं फूड की कमी होने वाली है by the end of the year, इस वर्ष के अंत में। Therefore it is important to increase fund, that's why फंड को इंक्रीज करने की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। यूएन के बारे में सेक्रेटरी जनरल हैं Antonio Guterres, general assembly president हैं तिजानी मोहम्मद बांदे, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूएसए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगली इंटरनेशनल न्यूज़ की तरफ। ADB approves 500 million for Bangladesh COVID 19 response. Asian Development Bank ने 500 मिलियन डॉलर क्या है बांग्लादेश के लिए अप्रूव कर दिए हैं कोविड 19 से लड़ने के लिए। Then ADB approved an additional 500। Additional क्यों कहा गया है? क्योंकि दोस्तों याद रखिएगा अप्रैल 30 को क्या है एडीबी अप्रूव कर चुका था 100 मिलियन डॉलर कंसेशनल लोन किसके लिए? बांग्लादेश के लिए। तो 100 बिलियन डॉलर ऑलरेडी दे चुका है, तो ये 500 क्या है? एडिशनल है, एक्स्ट्रा है। The loan is expected to benefit over 15 million. इस लोन से 15 million poor and vulnerable people जो हैं, कमजोर लोग हैं, उनको हेल्प मिलेगी, ये बात याद रखिएगा। देन आगे बढ़ते हैं दोस्तों बांग्लादेश के बारे में। कैपिटल आप बांग्लादेश की जानते हैं, कैपिटल क्या है? ढाका। करेंसी है बांग्लादेशी टका। प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना। देन अगली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। IMF approves 18 billion emergency financing for 50 countries during COVID 19। IMF International Monetary Fund, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इसने कंफर्मेशन दिया है कि 50 देशों के लिए फाइनेंसिंग कर चुका है, कितना? 18 बिलियन डॉलर का। ठीक है, समझते हैं इसको। IMF executive boards has approved, IMF का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है वो अप्रूव कर चुका है financing under the emergency facilities, मतलब आपातकालीन सुविधाओं के लिए at record speed for 50 countries, 50 देशों के लिए, जिसका टोटल करें इन 50 देशों को जो पैसा दिया गया, जो फाइनेंस किया गया, उसका टोटल करते हैं तो ये कितना निकल के आता है? 18 बिलियन डॉलर निकल के आता है, 18 बिलियन डॉलर। देन याद रखिएगा IMF has already authorized financial assistance for 50 member countries during the corona virus pandemic. ठीक है, 50 देशों के लिए कंफर्मेशन दे चुका था। सेड, ये बात किसने कही? आईएमएफ स्पोक्स पर्सन जिनका नाम है गैरी राइस। क्या नाम है इनका? गैरी राइस। ठीक है, through a virtual press briefing. ठीक है, ऑब्वियसली इस समय सारी की सारी प्रेस ब्रीफिंग वर्चुअल ही हो रही है। तो इंपॉर्टेंटली क्या है यहां पर बात समझिएगा, इंपॉर्टेंट क्या है, ये जो पैसा दिया जा रहा है ये बिना किसी कंडीशन के दिया जा रहा है आईएमएफ के द्वारा, क्योंकि आईएमएफ जब भी किसी कंट्री को कोई फंड देता है तो याद रखिएगा बहुत सारी कंडीशन होती हैं, लेकिन ये इमरजेंसी सिचुएशन के लिए दिया गया है, कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए दिया गया है, तो बात याद रखिएगा यहाँ पर कोई कंडीशन नहीं है। दैट्स वाई यहाँ पर क्या है, कोई कंडीशन नहीं है जो मैंने आपको बताई। अब जब कंडीशन नहीं है तो क्या है, आईएमएफ ने अपनी जितनी भी मेंबर कंट्रीज हैं जो भी अप्लाई कर रही हैं उनसे ये पूछा है, उनको ये बताया भी है कि ये जो फंड है सिर्फ अर्जेंट पर्पस जो कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है उसके लिए ही क्या किया जाएगा, इस्तेमाल किया जाएगा, और सभी देशों को इससे संबंधित फुल ट्रांसपेरेंसी रखनी है और इस पैसे का कोई मिसयूज नहीं होना चाहिए।
देन आईएमएफ के बारे में headquarter Washington DC, MD Kristalina Georgieva, chief economist Gita Gopinath. आगे बढ़ते हैं, अपॉइंटमेंट एंड रेजिग्नेशन से क्या न्यूज है। Dia Mirza's tenure UNEP, United Nations Environment Programme, goodwill ambassador extended till 2020। जो दिया मिर्जा हैं ये यूएनईपी की गुडविल एम्बेसडर थी इंडिया से, ठीक है, तो इनके जो टेन्योर है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है टू इयर्स के लिए 2022 तक। तो जानते हैं यूएनईपी इन, एक्सटेंडेड, तो इन्वायरमेंटलिस्ट एंड एक्टर प्रोड्यूसर आप जानते हैं इनको, दिया मिर्जा को, ठीक है। तो ये नेशनल गुडविल एम्बेसडर मतलब इंडिया से दो वर्ष के लिए इनका कार्यकाल जो है बढ़ा दिया गया। और याद रखिएगा एम्बेसडर का काम होता है चीज़ों को प्रमोट करना। जैसे किसी प्रोडक्ट के एम्बेसडर्स होते हैं ना, आप किसी का ऐड देखते हो, आप विराट कोहली को ऐड करते हुए देखते हो, ठीक है, आप शाहरुख खान को ऐड करते हुए देखते हो, अमिताभ बच्चन को। तो एम्बेसडर का काम क्या होता है, जिसके लिए काम कर रहे हो उसके प्रोडक्ट को क्या करना, प्रमोट करना, चाहे वो किसी प्रकार की फैसिलिटी हो, चाहे किसी प्रकार का प्रोडक्ट हो। तो इन्वायरमेंट प्रोग्राम, अब यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम क्या-क्या प्रमोट करता है देखते हैं यहां पर। तो अगेन याद रखिएगा द एक्ट्रेस, यहां पर ये जो है दिया मिर्जा है, ये United Nations Sustainable Development Goal की भी ये क्या है, एडवोकेट है। एडवोकेट मतलब उसको भी प्रमोट करेंगी। तो एज अ गुडविल एम्बेसडर ये क्या क्या करेंगी समझिएगा। जो की एरियाज हैं जिनको ये प्रमोट करेंगी वो है इंक्लूडिंग क्लीन एयर, ठीक है, साफ हवा, क्लीन सी समुद्र, wild life protection and climate change. ये चार मुद्दे हैं, इनको ये प्रमोट करने का कार्य करेंगी, याद रखिएगा इस बात को। देन यहां पर जो इन, इन्होंने एक कैंपेन चलाया था इंडिया में, जिस कैंपेन का नाम था hashtag beat plastic pollution, hashtag beat plastic pollution नाम की एक कैंपेन चलाई गई थी, ठीक है, हेल्प किया था। बस इसी के लिए क्या किया गया था, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने भी इनको बुलाया था, क्योंकि प्राइमर, जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है उन्होंने भी एक कैंपेन चलाया है, जिसके भी पर उन्होंने क्या कहा है, to make India single use plastic free. Single use plastic का मतलब क्या होता है दोस्तों, सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब जो एक बार इस्तेमाल करते हो फेंक देते हो। जैसे आप देखते हो प्लास्टिक के ग्लास होते हैं, ठीक है, इवन अगर मैं बात करूं तो कोक वगैरह की जो प्लास्टिक की बॉटल्स भी हैं वो भी पीने के बाद अक्सर लोग फेंक देते हैं, पानी की जो बॉटल्स हैं वो फेंक देते हैं। तो सिंगल यूज प्लास्टिक का मतलब एक बार यूज किया फेंक दिया, उस प्लास्टिक को इंडिया से पूरी तरीके से बैन करना है। देन यूएनईपी के बारे में हेडक्वार्टर कहाँ है यूएनईपी का, नैरोबी केन्या में, और हेड कौन है, इंगर एंडरसन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुमार संगकारा को सेकेंड टर्म के लिए एमसीसी के प्रेसिडेंट बना दिया। अब एमसीसी क्या है दोस्तों जानते हैं। एमसीसी का फुल फॉर्म है मैरी लिबोन क्रिकेट क्लब, और ये कहां पर है दोस्तों, ये है यूके में। मैरी लिबोन क्रिकेट क्लब कहां पर है, यूके में है। तो इसके प्रेसिडेंट का जो सेकेंड टर्म है उसके लिए इनको बढ़ा दिया गया कुमार संगकारा। कुमार संगकारा कौन है, श्रीलंका के विकेट कीपर और बैट्समैन रह चुके हैं। तो सेम एज आप इंडिया में महेंद्र सिंह धोनी से कंपेरिजन कर लीजिए, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी भी क्या है, विकेट कीपर और बैट्समैन है। तो became the first non British president. Again UK मतलब ब्रिटेन की बात हो रही है, तो ये पहले कुमार, जो कुमार संगकारा हैं, ये पहले नॉन ब्रिटिश प्रेसिडेंट भी इस क्लब के बने हैं। तो अगर क्वेश्चन घुमा के भी आपसे पूछ लिया जाए ना कि first non British president MCC के कौन बने थे या किसका टर्म बढ़ाया गया, तो याद रखिएगा वो भी कुमार संगकारा। इन्होंने ऑफिस कब एज्यूम किया था? अक्टूबर फर्स्ट लास्ट ईयर, मतलब 2019 फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को इन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन को एज अ प्रेसिडेंट ज्वाइन किया था। देन अगली न्यूज देखिएगा, अगली न्यूज है इंडियन क्रिकेटर अजिंक्य रहाणे। अजिंक्य रहाणे को आप जानते हैं, ये इंडियन क्रिकेटर हैं, ये ब्रांड एम्बेसडर बने हैं एडटेक कंपनी। एडटेक का मतलब जब एजुकेशन को टेक के साथ मैच करते हैं, लाइक इस समय हम और आप लोग डिजिटल माध्यम से जुड़े हैं, तो हमारी कंपनी भी क्या है, एडटेक कंपनी कहलाएगी। तो edtech company Elsa corporation, corp का मतलब है कॉर्पोरेशन, तो एल्सा एल्सा कॉर्पोरेशन के क्या बने हैं, एम्बेसडर बने हैं। जानते हैं थोड़ा सा इसके बारे में, तो एल्सा का फुल फॉर्म है English language speech assistant corporation, ठीक है। और ये ग्लोबल एडुटेक कंपनी है, मतलब इंडिया के साथ साथ कई देशों में इसका क्या है, बिजनेस है। तो अगेन जो अजिंक्य रहाणे को एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक है, कहाँ का, तो for India, Middle East, Australia and New Zealand, short में ए एन जेड बोलते हैं, एंड सार्क नेशन। सार्क में एट कंट्रीज हैं, आपको पता ही है। तो इस एरिया के लिए इनको क्या बनाया गया, ब्रांड एम्बेसडर, मतलब ये इस कंपनी को क्या करेंगे, प्रमोट करने का काम करेंगे। अब ये कंपनी क्या है, एल्सा स्पीक एक प्रकार का मोबाइल ऐप है, ठीक है, जो क्या करता है, हेल्प करता है language learners to improve their English pronunciation. English का जो प्रोनाउंसिएशन होता है, जो संबोधन होता है, ठीक है, उसको बताता है, उसको इम्प्रूव करती है ये ऐप। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बैंकिंग फाइनेंस इकोनॉमी से क्या न्यूज़ है। SBI cuts benchmark lending rate by 15 basis point. Benchmark base rate का मतलब है, अगेन एमसीएलआर की बात हो रही है यहाँ पर, marginal cost of funds based lending rate में SBI ने 15 बेसिस पॉइंट की कमी कर दी, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर रैपो और रिवर्स रैपो को क्या कर दिया गया, अब तक का सबसे ज़्यादा लो कर दिया गया। रैपो की इस समय बात करें तो रैपो कितनी चल रही है इस समय, रैपो चल रही है 4.40 और रिवर्स रैपो कितनी चल रही है 3.75। तो अब बैंक भी अपनी लेंडिंग्स को क्या कर रहे हैं, कम रेट पर लेकर के आ रहे हैं। तो कंट्रीज लार्जेस्ट लेंडर ऑब्वियसली सबसे बड़ा लेंडर है, ठीक है, तो इसने क्या किया, 15 बेसिस पॉइंट से कम कर दिया है और स्पेशल डिपॉजिट स्कीम निकाली है किसके लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए, जिस पर उन्हें ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगा। तो एक तरफ लेंडिंग कम किया और जो जो डिपॉजिट हैं उस पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाया, लेकिन सिर्फ सीनियर सिटीजन्स के लिए। अब दोस्तों जो एमसीएलआर है पहले थी 7.40% स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, अब एमसीएलआर कितनी हो गई है 7.25%, और ये इफेक्ट से कब से आएगी, 10 मई से, effect from tenth of May. Then MCLR एक बेस, एक रेट होती है, एक बेस रेट होती है जिस पर सारे लोन्स ऑफर किए जाते हैं। Then under this new product, ये जो न्यू प्रोडक्ट है यहाँ पर 30 बेसिस पॉइंट प्रीमियम, अगेन समझिएगा एक बात और, एक एक डिपॉजिट स्कीम लॉन्च करी गई है किसके द्वारा? SBI के द्वारा ही। किसके लिए? सीनियर सिटीजन्स के लिए। उसका नाम देख लेते हैं पहले। उसका नाम है SBI we care deposit scheme. क्या है? SBI we care deposit scheme, ठीक है, जो एक रिटेल टर्म डिपॉजिट स्कीम है, जहां पर पांच वर्ष या इससे अधिक के लिए अगर सीनियर सिटीजन्स डिपॉजिट करते हैं तो क्या है, उनको क्या ऑफर किया जाएगा दोस्तों? उनको थर्टी बेसिस पॉइंट का प्रीमियम ऑफर किया जाएगा। प्रीमियम मतलब अभी क्या होता है, इंडिविजुअल और सीनियर सिटीजन की अगर हम बात करें तो इंडिविजुअल का जो भी डिपॉजिट रेट चल रहा होगा ना, उसमें fifty basis point, fifty basis point का मतलब है पॉइंट फाइव क्या है यहाँ पर एक्स्ट्रा मिलता है सीनियर सिटीजन्स को, थर्टी बेसिस पॉइंट का प्रीमियम मिलेगा तो ये क्या हो जाएगा पॉइंट एट जीरो। मतलब अगर नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए डिपॉजिट पर इंटरेस्ट रेट है सेवन परसेंट तो सीनियर सिटीजन के लिए कितना होगा seven point eight percent. Seven point five पहले ही था, अब थर्टी परसेंट का प्रीमियम तो सेवन पॉइंट एट परसेंट हो जाएगा, ये बात याद रखिएगा। और ये भी जो वीके डिपॉजिट स्कीम है ये कब तक सक्रिय रहेगी? थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2020 तक ये कंफर्मेशन के साथ रहेगी। एक काम और किया SBI ने, इसने इंटरेस्ट रेट जो है वो कम कर दिया है टर्म डिपॉजिट पर ट्वेंटी बेसिस पॉइंट। किसके लिए? जो नॉर्मल लोग हैं उनके लिए, और जो थ्री इयर्स टेन्योर या इससे कम के लिए डिपॉजिट कर रहे हैं तो उनके लिए। और अमाउंट कितना होना चाहिए? दो करोड़ से कम। दो करोड़ से कम अमाउंट अगर जमा है तो उस पर डिपॉजिट पर इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया गया है, ये भी याद रखिएगा। कितना? ट्वेंटी बेसिस पॉइंट मतलब पॉइंट टू जीरो। देन आगे बढ़ते हैं दोस्तों SBI के बारे में। Chairman Rajnish Kumar, headquarters Mumbai, tagline है बड़े बैंक के बड़े फायदे। जब SBI के एसोसिएट बैंकों का मर्जर हो गया था तब ये टैगलाइन जो है बना दी गई थी। देन अगली न्यूज है Asian Infrastructure Investment Bank to offer loan of 500 million to India to aid efforts. India के कोविड नाइन्टीन के एफर्ट्स को देखते हुए जो AIIB है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, उसे उसने 500 मिलियन का लोन इंडिया को ऑफर किया है, ठीक है, 500 मिलियन लोन। और जो AIIB के जो मेंबर कंट्रीज हैं, AIIB के मेंबर कंट्रीज जो हैं दोस्तों याद रखिएगा उन सभी मेंबर कंट्रीज के लिए, और मेंबर कंट्रीज इसकी कितनी हैं? 78, 78 मेंबर कंट्रीज हैं AIIB के लिए। तो इतना एक अमाउंट उसने रखा है कि हम लोन के फॉर्म में अपनी मेंबर कंट्रीज को प्रोवाइड करेंगे। 5 से 10 बिलियन डॉलर का टोटल अमाउंट है जो AIIB सपोर्ट करेगा अपनी मेंबर कंट्रीज को, ये बात याद रखिएगा। इंडिया के लिए अमाउंट याद रखिएगा 500 मिलियन डॉलर, याद रखिएगा इसको, ठीक है। देन बीजिंग हेडक्वार्टर्स है किसका? AIIB का, और इसने 500 मिलियन लोन ऑफर किया है। बस एक बात याद रखिएगा यहाँ पर, वो ये कि फंडेड बाय AIIB तो है ही है, लेकिन ये क्या है, जो टाइटल है वो है कोविड नाइन्टीन क्राइसिस रिकवरी फैसिलिटी, ये टाइटल है, इस टाइटल के अंतर्गत लोन दिया जाएगा कोविड नाइन्टीन क्राइसिस रिकवरी फैसिलिटी, ठीक है।
जो भी कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए कंट्रीज को फंड्स की रिक्वायरमेंट है तो उनकी रिक्वायरमेंट को पूरा करेगा। ए आई आई बी के बारे में जान लेते हैं। हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना, प्रेसिडेंट हैं जिन लिकॉन। देन अगेन अगली न्यूज़ है मूडीज से। मूडीज ने इंडिया की जो ग्रोथ रेट है उसको क्या एज्यूम किया है, 2021 की ग्रोथ रेट, ठीक है, घटा दी है और कितनी कर दी है, 0%। कि 2020 में, मतलब 2020-21 में जो इंडिया की जीडीपी है वो 0% रहेगी। लेकिन एक अच्छी बात इसने बताई है कि हम रिकवरी बहुत जल्द कर लेंगे और 2020-22 में, ठीक है, क्या हो जाएगा, 6.6%, 2021-22 6.6%। क्योंकि जीडीपी की जब बात होती है तो सिर्फ इतना ही एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, तो सिर्फ इतनी ही बात। आगे बढ़ते हैं, रिपोर्ट एंड इंडिसेस में पहली न्यूज है नेशनल लैंड मैनेजमेंट कॉरपोरेशन। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है नहीं, बनाने जाने का रिकमेंडेशन दिया गया है किसके द्वारा, national infrastructure pipeline task force. National infrastructure pipeline task force. देखिए जो national infrastructure pipeline task force है ना, पहले टास्क फोर्स हटा दो, पहले इसकी बात कर लेते हैं नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन आखिर ये क्या है। तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन एक सुविधा, एक तरीके से क्या करेगा, एक आउटलुक है, एक फॉरवर्ड, एक इनेबल करेगा एक फॉरवर्ड आउटलुक को, जो जितने भी इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं ना उनको मॉनिटर करेगा, ठीक है, जिससे इंडिया में जॉब्स को क्या किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा, लोगों के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाए जाने का काम किया जाएगा। मतलब कुल मिलाकर के बात यह है कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया जाएगा, ग्रो किया जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है। अब टास्क फोर्स के बारे में समझिएगा। इस टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी किसके पास, फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन जी के पास। Under the report task force recommended set up the national land management corporation NLMC के सेटअप के बारे में रिकमेंडेशन सिफारिश दी है। अब आखिर एनएलएमसी क्या करेगा या क्यों सिफारिश दी है, समझते हैं। तो दोस्तों ये जो नेशनल लैंड मैनेजमेंट कॉरपोरेशन बनाया जाएगा, जो इसकी रिकमेंडेशन मिली है, ठीक है, ये हेल्प करेगा to monetise state owned surplus lands in a systematic way. देखिए जितनी भी सरकारी जमीन है, जिस जमीन का कोई उपयोग नहीं हो रहा है तो वो सरप्लस हुई। भाई जिस जमीन का उपयोग हो रहा है वो तो ठीक है, जिस जमीन का उपयोग नहीं हो रहा है, जो एक्स्ट्रा जमीनें हैं, जो एक्स्ट्रा लैंड है किसके पास, गवर्नमेंट के पास, तो उसको मोनिटाइज की उससे भी पैसा कमाया जा सके, वो भी मिसयूज ना हो रही हो, तो दैट्स इट. इसके लिए ही क्या है, ये एनएलएमसी ऑर्गेनाइजेशन काम करेगा। तो टास्क फोर्स ने रिकमेंड किया है कि इसको कॉरपोरेशन को, ये जो कॉरपोरेशन है इसको कंपनीज एक्ट के अंतर्गत सेटअप किया जाएगा और the corporation will also manage the land that are owned by the government of India. ठीक है, क्या करेगा ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जितनी सरप्लस लैंड है उसको मैनेज करने का काम करेगा। अब अगेन ऐसा क्यों करेगा समझिएगा। इसमें क्या होगा, यहाँ पर एक टेक्निकल टीम हायर करी जाएगी जो ऑपरेट करेगी under the corporation. The team will be market link, market से लिंक रहेगी, देखती रहेगी। यहाँ पर एक सीईओ होगा, ठीक है, याद रखिएगा। The corporation will raise capital from the equity market. Corporation ऐसी होगी जो मार्केट, इक्विटी मार्केट से फंड भी रेज कर सकती हो। The corporation will work with several government departments, बहुत सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स जिनकी जमीनें हैं तो उनके साथ मिलकर के इसको काम करना पड़ेगा, जैसे डिफेंस मिनिस्ट्री, रेलवेज। आप देखते हैं रेलवे की जो लाइन है, जो रेलवे की पटरियां हैं, उसके किनारे बहुत दूर दूर तक क्या होता है, जमीन जो है वो रेलवे की है, लेकिन उसका कोई यूज नहीं हो रहा है। हालांकि एक स्कीम इसके लिए आई थी जिसमें ये कहा गया था कि ये जो लैंड है वो लीज पे हम प्रोवाइड करेंगे और यहाँ पर जो लोग लीज पर लेंगे वो हॉर्टिकल्चर यहाँ पर करेंगे, मतलब फलों और सब्जियों की खेती कर सकते हैं, तो वो ज़मीन उनको लीज पे दी जाएगी, जिससे रेलवे को क्या मिल सकेगा, पैसा मिल सकेगा, मुनाफा मिल सकेगा उस ज़मीन से जो ज़मीन उनके इस्तेमाल में नहीं है। तो सेम एज बहुत सारे डिपार्टमेंट के साथ ये ऑर्गेनाइजेशन मिल करके काम करेगी, जिससे क्या हो सकेगा, जिससे गवर्नमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिल सकेगा, ठीक है। देन वाई रिक्वायर्ड, क्यों रिक्वायरमेंट है, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो क्या करने जा रही है, गवर्नमेंट इंडिया में 100 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट लाने जा रही है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में अगले 5 सालों में। तो इंफ्रास्ट्रक्चर में, सेक्टर में अगर आप इन्वेस्टमेंट लेकर के आते हो तो लैंड तो होनी चाहिए ना, इंफ्रास्ट्रक्चर तो आगे तभी बढ़ेगा जब ज़मीनें होंगी। एक बात समझ लीजिएगा, मान लीजिए एक हाईवे ही आपको डेवलप करना है तो उस हाईवे के लिए आपको ज़मीन चाहिए या नहीं चाहिए? जब तक अब बीच में किसानों की ज़मीनें हैं या कुछ है, गवर्नमेंट की ही अपनी है, तो सेम एज ज़मीन आपको चाहिए। तो जब तक ज़मीनें नहीं होंगी, लैंड नहीं होगी, तब तक आप क्या कर सकते हो, इंफ्रास्ट्रक्चर को आगे बूस्टअप नहीं कर सकते हो। तो ये काम करेगी क्या, इसी लैंड को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए, उसके एक्सटेंड करने के लिए, जिससे उनका मोनेटाइजेशन हो सके। तो अगेन ये ऑर्गेनाइजेशन मेक श्योर करेगी enough availability of land to make the investment fruitful. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। India's energy demand falls by 30% due to COVID nineteen lockdown. Corona virus के लॉकडाउन के कारण जो एनर्जी डिमांड है वो क्या हो गई है, 30% से कम हो गई है। ये किसका कहना है, IEA, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। और इसका जो क्या आया है, रिव्यू आया है, ग्लोबल एनर्जी रिव्यू 2020, ये टाइटल है ग्लोबल एनर्जी रिव्यू 2020। इसके अंतर्गत ऑब्वियसली कोरोना वायरस के कारण आपको पता है सारी फैक्ट्रीज लॉकडाउन में हैं, ठीक है, तो इसके कारण क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी या एनर्जी की डिमांड है ही नहीं। हम यहाँ पर एनर्जी की बात करें तो एनर्जी की डिमांड 30% से क्या हो गई दोस्तों, फॉल हो गई है, क्योंकि 14 डे का लॉकडाउन है, ठीक है, जिसके कारण ये 30% क्या हो गया है दोस्तों, ये एनर्जी की डिमांड जो है वो फॉल हो गई। किसका कहना है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, पेरिस में है।
Then India's full national lockdown has reduced the energy demand by almost 30%। ठीक है, बस ये आपको याद रखना है। और एक बात और कही गई, जितने जितने हफ्ते लॉकडाउन बढ़ता जाएगा ये 0.6% से क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी। देन इन इंडिया, इंडिया की ये बात यहाँ पर हो रही है यहाँ पर, ठीक है, अ, energy demand would decline for the first time following on from low demand growth in 2019। पहली बार ऐसा हुआ, इतना ज़्यादा ये जो है डिमांड कम हुई है। The report is based on the analysis of around 100 days of real data of 2020। 2020 का जो 100 डेज का रियल डेटा है उसी से ये जो रिपोर्ट है ये बताई गई है, क्योंकि सबसे पहला जो जब कंफर्मेशन आया था तो क्या है, 31 दिसंबर 2019 को कोरोना वायरस का कंफर्मेशन आया था। इसी के लिए कोरोना वायरस को हम कोविड के आगे 19 लगाते हैं। 19 मतलब 2019 में मिल गया था, तो 1 जनवरी से भी कई देशों में कोरोना वायरस जो है वो फैल चुका था। देन आगे बढ़ते हैं दोस्तों, about IEA headquarter Paris France, executive director doctor Fatih Birol. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक्स्ट्रा हाईलाइट में क्या है, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाया जाता है 8 मई को, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। अब again world red cross day या इसको एक और नाम से जानते हैं रेड क्रेसेंट डे। अब दोस्तों देखिए वर्ल्ड रेड क्रॉस डे क्या है, एक तरीके का इंटरनेशनल रेड क्रॉस नाम से सोसाइटी है जो मूवमेंट चलाती है, एक आंदोलन चलाती है, जो किसके लिए होता है, ह्यूमैनिटेरियन डेवलपमेंट के लिए होता है, मानवीय विकास कार्यों के लिए। इसके अंतर्गत पूरे के पूरे ग्लोबल मतलब पूरे विश्व में 97 मिलियन वॉलंटियर मेंबर्स हैं जो इस मूवमेंट को चलाने का काम करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा, तो ये मनाया जाता है। देन किस पर फोकस करता है, अभी बताया मैंने, food shortage, natural calamities, war as well as disease of the epidemic. Then आगे बढ़ते हैं, अगला जो, अगली जो न्यूज़ है वो है time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the world war second, 8-9 मई। 8-9 मई को हम एक, अ, डे सेलिब्रेट करते हैं जिसका नाम है रिमेम्बरेंस एंड रिकॉन्सिलेशन। किसके लिए? जो वर्ल्ड वॉर 2 में लोग शहीद हो गए, जो वर्ल्ड वॉर 2 में नहीं रहे या वर्ल्ड वॉर 2 के जो पीड़ित हैं, जो विक्टिम हैं, उनको क्या करते हैं, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए हम इस डे को सेलिब्रेट करते हैं। और इसी दिन क्या हुआ था 1945 में, इसी दिन, ठीक है, जो, अ, जर्मनी है, नाजी जर्मनी, ठीक है, उसने क्या किया था, सरेंडर किया था अलाइज के आगे। जो जितने भी अलाइज, अलाइज का मतलब जो मित्र राष्ट्र हैं जो इस वर्ल्ड वॉर को रोकने का काम कर रहे थे, उनके सामने उसने क्या कर दिया था, अपना समर्पण कर दिया था। इस बात को आपको याद रखना है। Then the time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the Second World War is an international day of remembrance organized to pay tribute to the victims of War Second. आगे बढ़ते हैं, मई 8 को ही मनाया जाता है थैलेसीमिया डे। थैलेसीमिया डे एक प्रकार की डिसीज है, ठीक है, जिसमें बॉडी में क्या हो जाता है, खून की कमी हो जाती है और उस खून की कमी के कारण ज़िंदगी जो है वो खतरे में पड़ जाती है। इस प्रकार के जो लोग होते हैं, जो पेशेंट्स होते हैं, उनमें बार-बार खून चढ़ाया जाता रहता है जिससे उनकी ज़िंदगी बची रह सकती है। तो थैलीसीमिया क्या है, एक प्रकार की डिसीज़ है, एनीमिया के नाम से भी जानते हैं, खून की कमी। देन एवरी ईयर, ठीक है, 8 मई को मनाया जाता है। आपको मेन मतलब थीम से है तो थीम क्या है, the dawning of a new era for thalassemia, time for a global effort to make novel therapies accessible and affordable to patient. आगे बढ़ते हैं, विजाग गैस, आपको पता है अभी विजाग में एक गैस जो है वो लीक हुई, उस गैस का नाम है स्टराइन गैस। देखो दोस्तों, आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ इतना ही जानना है, बहुत ज़्यादा डिटेल की आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कौन सी गैस लीक हुई थी, तो स्टरीन गैस जो है वो लीक हुई थी, इस बात को आपको याद रखना है। और कहाँ से, एलजी का ये पॉलीमर प्लांट है विशाखापत्तनम में, ठीक है, यहाँ से ये लीक हुई है, याद रखिएगा। ट्रेजेडी जो है, ठीक है, ये साउथ कोरियन एलजी जो मैंने बताया, एलजी कौन सी कंपनी है, ये साउथ कोरियन कंपनी है। अब अगेन कितने लोग यहाँ पर डेथ हुई या कितने लोग यहाँ पर घायल हुए या कितने लोग परेशान हैं, इनसे आपके एग्जामिनेशन में कोई लेना देना नहीं होता है। लेना देना सिर्फ जो मैंने आपको बताया ये याद रखिएगा, स्टरीन गैस का रिसाव हुआ है, दैट्स इट। देन आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज़ है government sets target of constructing roads worth rupees 15 lakh crore in next 2 years. Government ने कहा है कि अगले 2 वर्षों में 15 लाख करोड़ रुपए की सड़कों का निर्माण हम करेंगे, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर में ये पैसा खर्च होगा। अब इसके यूनियन मिनिस्टर कौन है, तो रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे और micro small and medium enterprises, ये दोनों मिनिस्ट्री इस समय किसके पास है, नितिन गडकरी के पास हैं। इन्होंने ही इन, इन्होंने ही अपनी मिनिस्ट्री में यह टारगेट को क्या किया है, सेट किया है, सेट द टारगेट, ठीक है, जिसमें क्या बताया गया कि 15 लाख करोड़ की रोड अगले आने वाले 2 सालों में हम तैयार करेंगे, ठीक है। तो मिनिस्ट्री क्या है, ओवर टाइम कर रही है इस काम को कंप्लीट करने के लिए। अब दोस्तों इतना ही आज की न्यूज में, फटाफट क्वेश्चंस देख लेते हैं। Who has been appointed the new director general of labour bureau, तो याद रखिएगा ये कौन है, डीपीएस नेगी बनाए गए। Who has been chosen as the new prime minister of Iraqi parliament, Iraq की पार्लियामेंट के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने, मैंने पढ़ाया था आपको कल ही, मुस्तफ़ा अल कदीमी। आगे आते हैं, world athletics day is observed annually on which date, कब मनाया जाता है, 7 मई को मनाया जाता है। इंटरनेशनल नो डाइट डे, ठीक है, 6 मई को मनाया जाता है। ये पहली बार किस देश में सेलिब्रेट किया गया था, तो यूके में सेलिब्रेट किया गया था। The central government has extended the one time limit for filing annual GST return. Annual GST return की जो डेट है 2018-19 की, इसको कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है, कल पढ़ाया था 30 सितंबर तक। The government of which state launch an online portal scholarship dot G O V dot in. Scholarship दी जा रही है कितने रुपए की, 5000 रुपए की यहाँ पर दी जा रही है। तो अगेन ये कौन देश, कौन सा स्टेट दे रहा है, त्रिपुरा। त्रिपुरा के सीएम जो है विप्लव कुमार देव, उन्होंने कंफर्मेशन दिया। The Tamil Nadu state government, Tamil Nadu की जो तमिलनाडु की राज्य सरकार है उसने रिटायरमेंट एज 58 से बढ़ा के कितनी कर दी, एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया, 59 कर दी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है which bank has launched an emergency loan facility, ठीक है, इमरजेंसी लोन फैसिलिटी लॉन्च करी है कितने रुपए की, पचास हज़ार रुपए की, जिसका रीपेमेंट अगले तीन सालों में किया जाएगा। तो ये किसने, केवीजीवी कर्नाटका विकास ग्रामीण bank. The Vesak day 2020, ठीक है, जिसे हम बुद्ध पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं, तो ये कब मनाया जाता है, ये सात मई को मनाया जाता है। देन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कौन सा है जिसने Q R based contactless payment solution launch किया मर्चेंट्स के लिए, तो ये इसका नाम है डॉट, याद रखिएगा। देन आगे आते हैं the centre for cellular and molecular biology, इसको हम सी सी एम बी के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये ओनली सेंटर है जो कोविड नाइन्टीन के सैंपल को पूल करेगा रिसर्च करने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ टाई अप किया है, तो आईस्टेम रिसर्च प्राइवेट लिमिटेड जो कि बैंगलोर की कंपनी है। देन इवैक्यूएशन एक्सरसाइज बताइए उसका नाम, जहां पर गवर्नमेंट जो है अन्य देशों से लोगों को इंडिया में लेकर के आ रही है जो विदेशों में फंसे हुए हैं, उसका नाम है वंदे भारत मिशन। अगला है which among the following cities has the highest number of internet users as per the latest report by Internet and Mobile Association of India, I A M I M A I की रिपोर्ट के अनुसार कहाँ पर सबसे ज़्यादा यूज़र हैं, तो सबसे ज़्यादा यूज़र हैं दोस्तों मुंबई में। Then Indian state has highest number of internet penetration, वो स्टेट का नाम बताइए जहां पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पेनिट्रेशन है, उसका नाम है दिल्ली। हाईएस्ट पेनिट्रेशन का मतलब है परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन, ठीक है, जो इंटरनेट यूज़ कर रही है, मतलब सौ लोगों में मान लीजिए दस लोग इस्तेमाल कर रहे हैं तो टेन परसेंट, ये क्या कहा जाएगा, इंटरनेट पेनिट्रेशन। तो पेनिट्रेशन के मामले में दिल्ली, लेकिन यूजर्स के मामले में मुंबई। अगला, अगली जो न्यूज़ है वो भी इसी से है, डिजिटल इंडिया में यहाँ आई ए एम ए आई, ठीक है, रूरल एरिया में बताया गया था टू ट्वेंटी सेवन मिलियन ज़्यादा है, ठीक है, सरपास कर दिया था अर्बन को। तो where is the headquarter of I A M A I located, कहाँ पर हेडक्वार्टर है, तो हेडक्वार्टर है दोस्तों मुंबई में, ठीक है। The government will run a mission mode awareness campaign in financial year twenty one, ठीक है, जहां पर क्या किया जाएगा, फार्मर मूवमेंट चलाया जाएगा। इस ये फार्मर मूवमेंट, ठीक है, लॉन्च किया जाएगा। सॉइल हेल्थ कार्ड जो स्कीम थी उसी के रिव्यू में इसको अनाउंस किया गया। तो पूछा गया है सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम कब लॉन्च करी गई थी, कल बताया था मैंने आपको, ये दो हज़ार पंद्रह में शुरू करी गई थी, ठीक है दोस्तों। देन आगे Iran has approved a bill of national currency denomination. Iran में आपको पता है करेंसी चेंज कर दी गई, तो अभी जो उनकी रियाल करेंसी है वो भी लीगल रहेगी, लेकिन रियाल के साथ एक और नई करेंसी आ गई, उसका नाम है तोमान। याद रखिएगा दस हज़ार रियाल बराबर क्या होगा, एक तोमान होगा, चार जीरो हटा दोगे तो तोमान बन जाएगा। Then what is the rank of India based on active internet users agreed five years old और अबव, ठीक है, इसके बिहाफ पर पाँच साल या उससे ऊपर के जो यूजर्स हैं उसमें भारत की क्या रैंक है, दूसरी, जिसमें नंबर वन पर आता है चाइना।
दोस्तों इतना ही आज के लिए। Thank you, thanks a lot. I hope session थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन दोस्तों न्यूज़ इतनी ज़्यादा होती हैं, आपको बतानी होती हैं, समझानी होती हैं, तो मेरा फोकस इसी पे रहता है कि जितनी भी न्यूज़ हैं आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो दोस्तों कैसा लगा सेशन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अच्छा लगता है सेशन, मटेरियल अच्छा होता है, तो हम मोटिवेट कैसे होते हैं आपके शेयर और लाइक से। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और अच्छे अच्छे कमेंट करिए। Thank you, thanks a lot.